नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं एमपी की कुछ मुख्य खबरों से। अरब के घोटाले में 80 लोगों पर एफआईआर। इंदौर के जिस बिजनेसमैन ने शिकायत की वो खुद भी आरोपी निकला। उज्जैन में आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ यानी ईओडब्ल्यू ने बुधवार को दो अरब रुपए के घोटाले में बड़ी कार्रवाई की है। कंपनी और 36 फर्जी फर्म के खिलाफ केस किया गया है। 80 लोग आरोपी बनाए गए हैं। ईओडब्ल्यू के मुताबिक नीमच के अग्रवाल सोया कंपनी ने 36 बोगस फर्म बनाकर व्यापार दर्शाया है। 10 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी की, एक दशमलव अठानवे अरब का घोटाला हुआ है। शासन को नुकसान पहुंचाने पर गबन धोखाधड़ी में केस किया गया है। दो साल पहले की गई शिकायत में जांच के बाद ईओडब्ल्यू ने शिकायत करने वाले इंदौर के बिजनेसमैन को भी आरोपी बनाया है। गिरवी रखा सोना और रुपए लेकर ज्वेलर्स लापता। भोपाल में पंद्रह ग्राहकों ने थाने में शिकायत की, कुछ ने जेवर बनवाने रुपए दिए थे। भोपाल के प्रियंका ज्वेलर्स के खिलाफ पंद्रह से अधिक शिकायतें थाने में दर्ज हुई हैं। शिकायतकर्ताओं ने दुकान संचालक अंकित रस्तोगी और राहुल के पास जेवर गिरवी रखे थे। कुछ ने गहने बनवाने के लिए रुपए जमा कराए थे। कुछ ऐसे ग्राहकों ने भी शिकायत की है जिन्होंने स्कीम के लालच में आकर रुपए जमा करा दिए। सोमवार रात से ग्राहकों की शिकायतें थाने पहुंच रही हैं। एक शिकायतकर्ता का दावा है कि जामा मस्जिद पोस्ट ऑफिस वाली गली में प्रियंका ज्वेलर्स ने 200 लोगों से करीब तीन करोड़ की ठगी की है। अब दुकान बंद है। लिफ्ट देने के बहाने पुलिसकर्मी के बेटे ने की लूट। कार में बैठाकर स्टेशन की बजाय सुनसान जगह पहुंचा, चाकू अड़ाकर केस, एटीएम बैग छीना। स्टेशन जाने तक लिफ्ट देने के बहाने पुलिसकर्मी के बेटे ने एक यात्री को कार में बैठाया और फिर सुनसान इलाके में ले जाकर उसे लूट लिया। मामला जब पुलिस तक पहुंचा तो कार जब्त कर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। जानकारी के मुताबिक सतना की रेलवे कॉलोनी में ले जाकर चाकू की नोक पर नीतेंद्र रघुवंशी उम्र बत्तीस वर्षीय को मंगलवार की रात एक स्कोडा कार सवार ने लूट लिया। पुलिस ने इस मामले में आरोपी दीपक पांडे उम्र 27 वर्षीय गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के कब्जे से एक स्कोडा कार, नीतेंद्र का mobile phone, ATM card, driving licence और लूटे गए 800 में से 600 रुपए बरामद कर लिए हैं। डेढ़ माह के मासूम को दागने वालों के खिलाफ एफआईआर। पुलिस ने दागने वाली दाई मां और दादा को बनाया आरोपी, निमोनिया का कर रहे थे इलाज। डेढ़ माह के मासूम को दागने वालों के खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई की है। स्वास्थ्य विभाग और महिला बाल विकास ने मामले में जांच के बाद पुलिस को प्रतिवेदन सौंपा था, जिसके बाद पुलिस ने दागने वाली दाई, बच्चे की मां और उसके दादा के खिलाफ सोहागपुर थाना में एफआईआर दर्ज की है। हरदी गांव में रहने वाले प्रेमलाल बेगा के डेढ़ माह के बेटे प्रदीप कोल को निमोनिया की शिकायत होने पर परिजनों ने उसे पड़ोस में रहने वाली दाई को बुलाकर दगवा दिया था। मासूम का अभी मेडिकल कॉलेज में उपचार चल रहा है।
जीआरपी ने पकड़ा आठ लाख बीस हजार कैश। बनारस की ट्रेन पकड़ने दौड़ रहे आगरा के युवक के पास मिला नोटों से भरा बैग। पिछले दिनों भारी मात्रा में चांदी और भारी भरकम नकदी पकड़ चुकी सतना की राजकीय रेलवे पुलिस के हाथ एक बार फिर मोटी रकम लगी है। जीआरपी ने आठ लाख बीस हजार रुपए की नकदी के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक मंगलवार और बुधवार के दरमियानी रात लगभग तीन बजे सतना जीआरपी ने सतना रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो से नोटों से भरे बैग के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। भोपाल में जमीन पर बैठकर कलेक्टर ने देखी पीयूसी व्यवस्था, अफसरों के साथ निरीक्षण करने निकले प्राइवेट वाहनों को पंद्रह दिन का समय मिलेगा। भोपाल कलेक्टर आशीष सिंह ने बुधवार को अफसरों के साथ पीयूसी यानी पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल व्यवस्था को देखा। होशंगाबाद रोड पर वे सड़क किनारे जमीन पर ही बैठ गए और पीयूसी के संबंध में जानकारी ली। जिन गाड़ियों की पीयूसी नहीं है उन्हें पंद्रह दिन में सर्टिफिकेट लेना अनिवार्य किया गया है। इसके बाद चालानी कार्रवाई करने के निर्देश कलेक्टर ने अफसरों को दिए हैं। राजौरी में मुठभेड़, मेजर के शहीद होने की खबर, तीन जवान घायल, दो आतंकियों के छिपे होने की आशंका। सुबह दस बजे से एनकाउंटर जारी। जम्मू कश्मीर के राजौरी में बुधवार को आतंकियों के साथ मुठभेड़ में सेना के एक मेजर के शहीद होने की खबर है। तीन जवान भी घायल हुए हैं। हालाँकि सेना की तरफ से इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। धर्मशाला के बाजीमाल इलाके में बुधवार को आतंकियों के छिपे होने की सूचना पर सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन चलाया। इसी दौरान आतंकियों ने उन पर फायरिंग शुरू कर दी। यहां दो आतंकियों के छिपे होने की खबर है। एनकाउंटर अभी जारी है। राहुल बोले, जेब कतरा अकेला नहीं आता, तीन लोग आते हैं। ध्यान भटकाने वाला मोदी, जेब काटने वाला अडानी और लाठी मारने वाला शाह। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बुधवार को राजस्थान में धौलपुर के राजाखेड़ा, भरतपुर के नदबई और गंगापुर सिटी में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। राहुल ने पीएम नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बिजनेसमैन गौतम अडानी पर निशाना साधा। राहुल ने कहा, जेब कतरा अकेला नहीं आता, तीन लोग आते हैं। सबसे पहले एक बंदा सामने से आता है, आपके ध्यान को इधर उधर करता है, उल्टी सीधी बात बोल देगा। दूसरा पीछे से आता है, ब्लेड से जेब काट लेता है और तीसरा बंदा देखता है कि जिसकी जेब कटी, अगर उसने कोई आवाज की तो उस पर आक्रमण कर दे, उसको डरा दे, भीड़ को पता लग गया तो उसको धमकाने का काम करता है। मोदी बोले, राजेश पायलट की सजा उनके बेटे को दी, जिसने कांग्रेस के परिवार के खिलाफ बोला वो मरा समझो। राजस्थान में कभी गहलोत सरकार नहीं बनेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को राजस्थान के सागवाड़ा और कोटड़ी में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं कि राज्य में अब कभी भी अशोक गहलोत की सरकार नहीं बनेगी। उन्होंने कहा, आपका कमल के अलावा किसी और को दिया गया वोट भी कांग्रेस की झोली में जाएगा। ये जो दूसरे लोग खड़े हैं वो उनकी योजना से खड़े हैं। पिछली बार भी पाप कर वो आपकी आंखों में धूल झोंक गए, इस बार नया नाम लेकर कर रहे हैं। कांग्रेस के परिवार के खिलाफ जिसने बोला उसकी राजनीति गड्ढे में गई। राजेश पायलट ने एक बार कहा था, अब उनकी सजा उनके बेटे को भी दी जा रही है।
भारत अब छह महीने बाद वर्ल्ड कप खेलेगा। 2024 में साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज श्रीलंका भी जाएंगे। एशिया कप और वनडे वर्ल्ड कप खत्म होने के बाद अब द्विपक्षीय सीरीज का दौर शुरू होने जा रहा है। 23 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज से इसकी शुरुआत होगी। यहां से New Zealand, Bangladesh, Pakistan, West Indies, England, South Africa और बाकी टेस्ट प्लेइंग देशों की भी सीरीज शुरू हो जाएगी। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.